उसमें हमने एक चमच लीमू का रस मिलाना है अगर आप उस ज्यादा क्वाटिटी में बना दिया है तो आप एक चमच लीमू का रस आट दे सकती हैं उसके ज्यादा नहीं तो वीडियो के अंदर अगर थड़ा बहुत शोर आए तो उसके लिए भी माज़रत कि मेरा बहांज आया हुआ है तो वो मुझे वर्त नहीं करने देरा लहाजा आप माइं नहीं करना अच्छा मैं रिपास यह एक चमच अंडे की सपैजी है इसमें एकच चमच मैंने लीमू क रस मिलादे ना है आप चाहें है तो इसमें आदा चाह वाला चमच पेकिंग सोडा मिला सकते हैं यह जो और लीमु का इस्तमाल कर लें या आप टेखिम सोटा का इसके एक चमच यहां पे मैं लीमु का रच मिला दूगी और पिर दोनों चीजों हमें बहुत अच्छी तरह से मिक्स करनें क्योंकि यह सर्दिया है, सबसे पहले स्टर्प जेप यह कि आप इसको यह मिक्स करें और इसे अपने चेहरे पर प्लाइ कर लेगे हर तरह कि स्किन को सूट करेगा अप्यूकि तो खुछ की नाय चेहरे पर तो हम इसमें थोड़ी सी वैसलीन मिलेंगे अब यहां भी आपके पास option है इसमें आप 5-7 drops जर्टून का तेल, बदाम का तेल या नारिगल का तेल भी मिला सकती है वैजली अगर इस तरीके से mix नहीं होरी तो उसकी भी option आपके पास कि आप उसको double boiler में melt करके इसमें add कर सकते हैं लेकिन भी आपको पुड़ी तोर पर अप्लाइ करना पड़ेगा क्योंकि वो पीसमें जम जाएगी अच्छा आपने बिल्कु पोड़ी सी रस्कीन मिला लेनी है अब आपने तीन चीज़ा मिला लेने के बाद इसको मास्क की शकल देने के लिए आप इसमें फैरन लगली तिपट या कोई भी क्रीम एड़ कर सकते हैं लेकिन आप नाइट क्रीम इसमें एड़ नहीं करेगी आप एरन लगली भी मिला सकते हैं तिपट भी यहां मैं इसमें एथनी क्योर क्रीम आइट करूँगी इसका पाइदा यह होगा कि जिनके चेहरे पर दाने निकल आते हैं को मास्क अप्लाई करने से उनको इस तरह का थिकल खच्छा नहीं होगा क्रीम को बहुत देख लीजिए अगर आपको वैसी इंपल्स का पाबल में बहुत ज्यादा निकलता हैं जिसको भी किसी भी तरह किया तो आप तीन से चार नाइट जो है वो एपनी क्योर यह क्रीम जो मैं आपको दिखा ही है सिंप्लि अपलाई करके सो जाएं और दिन में भी इसतमाल करें इस महसं तीन से चार दिन इसके इसके इसतमाल से आपके चेरे से दाने और इसके निशान खतम होचाएंगे ऱपने ऋबञाए कर देगी नहीं तो आपको आपको पूसे लिए माट्क दो अपने मासक अपने नक पे हाथों पर पौश पर चेहरे पे बाउने किसी की आपने अपने शार कामिय जदा नहीं गर् Year इसको कोई भी आपको नुक्सान नहीं होगा आप इसको 20 मिनिट के लिए चोड़ेंगे लेकिन ये 15 मिनिट के अंदर ड्राय हो जाएगा सक्टी के वज़े से तो लियर्ज अप्लाइ करने के बाद आपको 30 मिनिट लगें के ड्राय हो चुका है तकरिबर इसको 15 मिनिट लगें 15 मिनिट के बाद आप देख सकते हैं इससे स्किन भी बहुत जाएट हो जाएगी और आपकी स्किन वाइट भी हो जाएगी मैने इसको वाश करते हैं एक दफा थी स्कमाल से रिजल्ट मुझे इसका मिला है तो अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा राफ है मेरे पी आपने हैस देखे हैं सर्थी और क्यार ना करने के बज़े से तापी ज्यादा खराब होगी इनकी रंगत तो आपने इसको अफ़ते में दो बार इस्तमाल करने से कि एक दफास बहुत ज़दा जितना से आपको नदर आ रहा होगा वगर आप इस फाफ़ते में दो बार अप्लाइ करेंगे तो महिने में आप इसे आठ तक बार अप्लाइ कीजिए तो नेक्स्ट मन सक आप देखेंगे कि बहुत ज़दा आप इसकी परकाएगा एक से दो बार इस फास आपको रिजल्ट मिल जाएका देखेंगे इतनी मेहनत से दुनियो बनाई है एक लाइक तो बनता है ना और दूसरा ये कि आप हमें इतनी बड़ी दुनिया में दुबारा कैसे ढूणेंगे तो इसका हल ये है कि आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब पर लिजिए और इस बैल के आइकन को क्लिक कर दीजिए इस तरह हमारे आने वाली तमाम वीडियो आप तक पहुंच झाल झाल